नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel BAZAR KE PANDIT में। तो दोस्तों बात करेंगे आज tata motors के बारे में। तो बहुत सारे लोग पूछ रहे थे कि सर नेक्स्ट लेवल क्या होगा, टेक्निकल एनालिसिस भी करेंगे इस पर्टिकुलर वीडियो में और एक इंपॉर्टेंट अपडेट है वो भी जानेंगे, तो वीडियो के अंत तक जरूर बने रहिएगा। और आपके पास tata motors के कितने शेयर हैं वीडियो के नीचे कमेंट करके जरूर बताइए, किस प्राइस पे हैं ये भी जरूर बताइएगा, और आपको हमारे स्विंग ट्रेड स्टॉक कैसे लगते हैं ये भी वीडियो के नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा। तो दोस्तों सबसे पहले बताना चाहता हूं कि देखिएगा आपको रोज डेली बेसिस पे बहुत सारी इंफॉर्मेशन प्रोवाइड की जाती है, कहां पर, टेलीग्राम चैनल पे। तो अगर आपने अभी तक ज्वाइन नहीं किया है तो जाके तुरंत ज्वाइन करिए, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा और टाइम टू टाइम आपको यहां पे देखने को मिलता है स्विंग ट्रेड स्टॉक, तो जाके तुरंत ज्वाइन करिए और जल्दी आपको यहां पे एक स्विंग ट्रेड स्टॉक देखने को मिलेगा। तो दोस्तों अगर बात करेंगे वॉल्यूम्स की, तो जो tata motors का स्टॉक है वो बहुत दिनों से एक पर्टिकुलर रेंज में क्या हुआ है, कंसोलिडेशन में है, यानी कि क्या करता है स्टॉक कंसोलिडेट हो रहा है एक पर्टिकुलर रेंज में। अगर आप देखेंगे तो काफी बढ़िया ट्रेडिंग देखने को मिल रही है। जैसे ही स्टॉक ऊपर के लेवल पे जाता है तो आपको देखिएगा बिकवाली देखने को मिलती है, आपको प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिलती है। तो इस स्टॉक में अभी काफी, अ, ट्रेडिंग चल रही है और नीचे के लेवल पे अगर आप देखेंगे तो काफी बढ़िया बाइंग देखने को मिलती है। तो अभी स्टॉक क्या कर रहा है, एक पर्टिकुलर रेंज में है, तो वहां पर जो सेफ ट्रेडर हैं वो 10-15 पॉइंट की तेजी को, अ, भुनाने की कोशिश करते रहते हैं। अगर आप देखेंगे बैक टू बैक जो, अ, डिलीवरेबल क्वांटिटी है देखिएगा वो कम ही रहती है नीचे के लेवल पर, और जैसे ही स्टॉक ऊपर जाता है वैसे ही अगर आप देखेंगे तो वहां पे आपको प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिलती है। तो ये चीज बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये चीज आपके लिए जानना बहुत जरूरी हो जाता है, क्योंकि आपको प्राइस वॉल्यूम बहुत ही इंपॉर्टेंट एक स्ट्रैटेजी होती है जिसपे फोकस करना चाहिए if you are a trader. अगर आप बात करेंगे आर एस आई की, तो देखिएगा आर एस आई भी देखिएगा इतने दिनों से, जैसे मैं बता रहा हूं कि एक पर्टिकुलर रेंज में क्या कर रहा है कि एक पर्टिकुलर रेंज में स्टॉक ट्रेवल कर रहा है, कंसोलिडेट कर रहा है। अगर स्टॉक को एक अप मूव चाहिए तो इसको एक पर्टिकुलर लेवल को क्या करना पड़ेगा, क्रॉस करना पड़ेगा, ब्रेकआउट करना पड़ेगा, अदरवाइज ये पर्टिकुलर रेंज में क्या करता रहेगा, ट्रैवल करता रहेगा। तो अभी ओवरऑल, ओवरऑल जितने लोग जानना चाह रहे थे कि स्टॉक सर क्यों मूव नहीं कर रहा है, तो स्टॉक अभी कंसोलिडेशन के जोन में, जो इंपॉर्टेंट लेवल है वो भी बताएंगे। अब जान लेते हैं अपडेट, अपडेट क्या है। तो देखिएगा tata motors के जो शेयर होल्डर हैं उन्होंने जो पैसेंजर व्हीकल का बिजनेस है उसको बंद करके, मतलब उसको एक, अ, सेपरेट सेगमेंट बनाने के लिए मंजूरी दे दी है। अगर आप देखेंगे Tata motor share holder approve hiving off passenger vehicle business, तो देखिएगा यहां पे आप पूरी तरीके से देख सकते हैं कि जो सेपरेट एंटिटी बनाना था, यानी कि पैसेंजर व्हीकल जो इनका एक बहुत बड़ा डोमेन है उसको सेपरेट एंटिटी बनाने के लिए जो मंजूरी मांगी गई थी शेयर होल्डर के थ्रू वो पूरी तरीके से आ चुकी है। मंडे को आप देख सकते हैं इसमें। और the Tata motor on Monday said it is share holder has approved the hiving off its passenger vehicle business into separate entity. अब बोलेंगे आप लोग कि सर इससे बेनिफिट है कि इससे आपका मतलब स्टॉक में दिक्कत होगी। तो देखिएगा जब भी आप देखिएगा इतना बड़ा डोमेन थे, अगर आप इतना बड़ा डोमेन थे, तीन सेगमेंट में आप काम करते थे और जब एक सेगमेंट हट जाएगा तो थोड़ी बहुत अनसर्टेनिटी तो आ जाएगी, लेकिन इससे एक और भी पॉजिटिविटी निकल के आती है। शॉर्ट टर्म में तो आपको स्टॉक में अनसर्टेनिटी देखने को मिलेगी, बट लॉन्ग टर्म में व्यू पॉजिटिव है। क्यों? क्योंकि ये जो काम किया गया है, ये जो पर्टिकुलर पैसेंजर डोमेन को सेपरेट एंटिटी की बात करी गई है, ये एक पर्टिकुलर लॉजिक के बेसिस पे करी गई है। वो लॉजिक समझना आपको बहुत ही ज्यादा जरूरी है। सबसे पहले जान लेते हैं कंपनी का वैल्यूएशन कितना निकल के आ रहा है। कंपनी के पैसेंजर व्हीकल का बिजनेस जो है वो 9417 करोड़ के आसपास आ रहा है। और ये एनालिसिस मानते हैं कि देखिएगा यहां पर ये जो सेग्रीगेशन हो रहा है, जो क्लासिफिकेशन हो रहा है, जो सेपरेट एंटिटी बन रही है, इससे आने वाले टाइम में देखिएगा कंपनी एक फोकस्ड, फोकस्ड बिजनेस कर सकेगी। अब फोकस्ड बिजनेस क्या हो सकता है, तो देखिएगा मैनेजमेंट की तरफ से बहुत बढ़िया यहां पे पूरी तरीके से इलेबरेट करा गया है, सब कुछ एक्सप्लेन किया गया है। This would help in providing the differentiated focus. तो देखिएगा differentiated focus for the passenger vehicle and commercial vehicle, यानी कि अब जो कंपनी है वो फोकस्ड रहेगी कि उसे पैसेंजर व्हीकल में किस तरीके का वैल्यूएशन देखने को मिल रहा है, किस तरीके की एबिलिटी देखने को मिल रहा है, किस तरीके के रेवेन्यू, किस तरीके का मार्जिन डेवलप हो रहे हैं और कॉमर्शियल व्हीकल पे किस तरीके के पोटेंशियल देखने को मिल रहा है। तो ये जानने के लिए बहुत ही कस्टमाइज्ड, फोकस्ड है कि जो लोग पैसेंजर से रिलेटेड करते हैं तो वो डोमेन एकदम अलग रहेगा, कॉमर्शियल व्हीकल से रिलेटेड डोमेन एकदम अलग रहेगा। तो इससे देखिएगा help each of them realise their potential while unlocking business value and enhance management focus. तो देखिएगा मैनेजमेंट का भी फोकस रहेगा, ऑपरेशनल कॉस्ट पे भी फोकस रहेगा और फ्लेक्सिबिलिटी भी बनती रहेगी। तो देखिएगा लॉन्ग टर्म में आपको एक फोकस्ड बिजनेस देखने को मिलेगा, यानी कि आपको कॉमर्शियल व्हीकल के लिए और पैसेंजर व्हीकल के लिए। तो ये इसलिए लॉजिक से करा गया है। तो लॉन्ग टर्म में तो यहाँ पे काफी अच्छा बेनिफिट देखने को मिलेगा, बट शॉर्ट टर्म में आपको अनसर्टेनिटी देखने को मिलेगी जिसको आप अवॉइड नहीं कर सकते। और आज मार्केट में ऊपर के लेवल से थोड़ी देखिएगा प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिली थी, इसलिए भी यहाँ पे देखिएगा स्टॉक में आपको आ, काफी एक पर्टिकुलर रेंज देखने को मिल रही है। तो ये तो हो गई अपडेट। I hope आपके जो डाउट्स थे वो क्लियर हो गए होंगे। अब बात कर लेते हैं स्टॉक में दिक्कत क्या है। तो देखिएगा टाटा मोटर का स्टॉक अगर आप रिसेंट सिक्स मंथ में बात करेंगे तो बहुत बढ़िया आपका पैसा तीन गुना कर दिया है इस पर्टिकुलर स्टॉक ने, तीन गुना कर दिया है पैसा। और मैं बताना चाहता हूं कि आपको बहुत बहुत बढ़िया, अभी देखिएगा tata motors बहुत ही ज्यादा होड़ में आगे है बीईएमएल के लिए जो स्टेक सेल किया जाएगा। सेकंड चीज, ओला से इनको काफी बढ़िया देखिएगा टाई अप मिला है। इसके अलावा इलेक्ट्रिक व्हीकल पे बहुत बढ़िया काम कर रहे हैं। अभी इन्होंने हाल ही में आज ही क्या गाड़ी लॉन्च करी है इलेक्ट्रिक व्हीकल, तो देखिएगा काफी फोकस्ड है और ये सारी चीजें एग्जीक्यूट होंगी। It will take time, but जैसे जैसे इसमें आपको वैल्यूएशंस देखने को मिलेंगे, लॉन्ग टर्म में ग्रोथ देखने को मिलेगी, तो आपको वैल्यूएशंस भी देखने को मिलेंगे और बहुत बढ़िया पोटेंशियल आपको आने वाले टाइम में देखने को मिल सकता है, क्योंकि tata motors आत्मनिर्भर भारत में भी काफी बड़ा योगदान करेंगे। तो अब बात करते हैं आरएसआई की, मैंने बात कर ली आप लोगों के लिए। मनी फ्लो इंडेक्स देखिएगा कंसोलिडेशन के जोन में है, लेवल्स कहां पर हैं तो देखिएगा कौन से लेवल्स पे आपको फोकस रखना है। तो सबसे इंपॉर्टेंट देखिएगा ऊपर की तरफ ये लेवल, यानी कि जब आपको अपर मूव चाहिए, यानी कि अगर आपको लगेगा कि स्टॉक में मूवमेंट आने वाला है तो मूवमेंट तभी आएगा जब 330 का लेवल ब्रेकआउट होगा, क्योंकि 330 का रेजिस्टेंस बहुत ही क्रूशियल रेजिस्टेंस है। ये ब्रेकआउट करने में स्टॉक को बहुत दिक्कत हो रही है। जैसे ब्रेकआउट आता है तो तुरंत स्टॉक में प्रॉफिट बुकिंग आ जाती है, सेलिंग आ जाती है, देखिए स्टॉक फिर से नीचे आ जाता है। तो ये 330 का ब्रेकआउट और सर्वाइवल बहुत इंपॉर्टेंट है नेक्स्ट मूव के लिए, इन मूव्स के लिए। तो 303 का ब्रेकआउट को आपको बिल्कुल दिमाग में रखना है आने वाले टाइम में। नीचे की तरफ 303 का जो सपोर्ट है इसको बिल्कुल नहीं भूलना, ये बेस है, इसके नीचे स्टॉक जब तक नहीं जा रहा तब तक कोई दिक्कत नहीं है, इसके ऊपर बना रहता है तो एक पर्टिकुलर रेंज में रहेगा और ऊपर के लिए 330 का लेवल आपको बिल्कुल दिमाग में रखना है। तो these are the base and resistance for the stock, और अपडेट मैंने आपको प्रोवाइड कर ही दिया है। वीडियो अगर अच्छा लगा है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलेगा। Thank you so much.